Dear students, welcome to Gate Smashers. आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं various time complexities related to all types of trees. और यहाँ पे हम कौन-कौन से ट्री की बात कर रहे हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है binary tree. कहानी कहां से स्टार्ट होती है? Binary tree से स्टार्ट होती है, या तो जीरो या वन या फिर टू चाइल्ड जिसके पॉसिबल है, that is a binary tree. अब उसके बाद इसका स्पेशल केस आ जाता है Binary Search Tree, जहां पे लेफ्ट में छोटे राइट में बड़े। और उसके बाद आ जाता है जी आपका AVL Tree, जो कि बैलेंस्ड होता है, जिसमें balance factor minus one zero plus one वाला। और फिर उसके बाद आ जाता है जी आपका हीप। तो मैक्सिमम सारे के सारे मैं केसेस यहाँ पे लेके चल रहा हूं। और यहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज जो है वो क्या है आपकी, best case time complexity, average case time complexity and worst case time complexity. लेकिन इनको समझाने से पहले मैं आपको एक लाइन बताना चाहता हूं कि भैया अगर आप इस वीडियो पे डायरेक्टली आ चुके हो तो आपको ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज जो है ना वो अच्छे से समझ में नहीं आएंगी कि कैसे डिराइव की है। क्यों? क्योंकि आपने binary tree के बारे में अगर नहीं पढ़ा, बीएसटी, एवीएल इसके कॉन्सेप्ट के बारे में नहीं पढ़ा, तो आप सीधा सर्चिंग के टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कैसे समझ पाओगे, या मिनिमम एलिमेंट अगर मेरे को निकालना है कैसे समझ पाओगे। तो इसीलिए पहले आप इनके कॉन्सेप्ट को अच्छे से कर लो और उसके बाद आप टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज को बहुत अच्छे से समझ जाओगे। अदरवाइज आपको ये फिर सिर्फ क्रैम करनी पड़ेगी, रट्टा मारनी पड़ेगी। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि पहले आप ये सारे कॉन्सेप्ट मैं ऑलरेडी कवर करवा चुका हूं, तो एक बार पहले वो जरूर देख ले, उसके बाद आपको ये कहानी ना अच्छे से समझ आएगी, अदरवाइज आपको ये क्रैम करना पड़ेगा। तो देखो, हम सबसे पहले binary tree से स्टार्ट कर रहे हैं। Binary tree की अगर हम बात करें कि मेरा बेस्ट केस, तो देखो अगर मैं एक सिंपल सा binary tree बनाऊं तो उस binary tree में आपको पता है कि बेस्ट केस कौन सा होगा। बेस्ट केस होगा कि भैया आपने let's suppose बोला कि मेरे को एक पर्टिकुलर एलिमेंट को सर्च करना है, let's say hundred को सर्च करना है। आपने अपनी सर्चिंग जो है वो रूट से, हमेशा रूट से स्टार्ट होता है चलना, तो रूट से आपने चलना स्टार्ट किया और आपने रूट में पहला एलिमेंट देखा और बाय चांस वो क्या था, हंड्रेड। लो जी, पहली बार में ही आपको एलिमेंट मिल गया, मतलब बेस्ट केस तो आपका ऑर्डर ऑफ वन में काम खत्म, खलास। और ये चीज आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि कई बार क्या होता है, जैसे हम बुक में कोई टॉपिक ढूंढते हैं और मैंने रैंडमली ऐसे बुक ओपन की और बाय चांस वो टॉपिक आपको उसी बुक में मिल गया। आपके साथ भी कहीं ना कहीं हुआ होगा, अगर हुआ है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना। तो वो क्या है, एक तरह से बेस्ट केस, आपको पन्ने पलटने ही नहीं पड़े, एक बार में ही आपको मिल गया। होता बहुत कम होगा लेकिन कभी ना कभी तो हुआ होगा। तो that is a order of one. लेकिन अगर मैं बाकी के केसेस की बात करूं, एवरेज या फिर वर्स्ट केस में, तो आप खुद देखो कि binary tree में कोई भी ऐसा रूल नहीं है कि भैया छोटा एलिमेंट इधर है बड़ा है, कुछ नहीं है। आपका जो डिजायर्ड एलिमेंट है जिसको आप ढूंढ रहे हो वो पूरे के पूरे ट्री में आपका ट्री कैसा भी बना हो सकता है, स्क्यूड भी बना हो सकता है, ये भी बन, किसी भी शेप में, क्योंकि binary tree में तो कैसा भी बन सकता है। बस ये पता है कि हमें मैक्सिमम दो चाइल्ड हो सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। तो आपको एक एक करके जो है वो एलिमेंट पे जाना पड़ रहा है, आपको पूरा का पूरा स्कैन करना पड़ेगा तब जाके आपको एलिमेंट मिलेगा। तो आप कह सकते हो कि वर्स्ट केस में अगर n elements हैं तो n time, क्योंकि आपको पूरा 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 का पूरा आपको स्कैन करना पड़ सकता है। तो बेस्ट केस में आप कह सकते हो कि आपका वन टाइम लग रहा है, वर्स्ट केस में n time लग रहा है, तो एवरेज केस में कितना हो गया, one plus n divide by two, that is n divide by two. और इसको भी अगर आप n की वैल्यू बहुत बड़ी ले लेते हो, इनफाइनाइट, इनफाइनाइट डिवाइड बाय टू भी क्या होगा, इनफाइनाइट। तो यानी मैक्सिमम केसेस में भी आपका ऑर्डर ऑफ n ही रहेगा, कोई फायदा नहीं है, कहीं ना कहीं आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो n ही रहेगी, वर्स्ट मैक्सिमम वाली ही रहेगी। दूसरा binary search tree. Binary search tree क्या कहता है कि binary tree तो मैं हूं, लेकिन मेरे पास क्या है, एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है कि मेरे जितने भी लेफ्ट में होंगे, जो रूट के लेफ्ट में होंगे या हर एक सब ट्री के जो लेफ्ट में होंगे वो छोटे होंगे, राइट में बड़े होंगे। तो ये एक प्रॉपर्टी होती है Binary Search Tree की। तो उसमें भी आपका वही है कि भैया बेस्ट केस में तो पहला एलिमेंट मिल गया, ये तो सर समझ में आ गई। सभी में ऐसा ही है कि आप जिस एलिमेंट को ढूंढ रहे थे पहली बार में मिल गया तो काम आपका खत्म हो गया। तो ये बेस्ट केस तो I think समझ में आ गया। अब हम बात कर रहे हैं वर्स्ट केस की। तो Binary Search Tree में हमारा जो है वो कई बार स्क्यूड भी बना हो सकता है। ये मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं Binary Search Tree में कि आपका राइट स्क्यूड, जैसे आपने एलिमेंट लिया टेन, फिर ट्वेंटी, फिर थर्टी, फिर फोर्टी, तो आपका लेट्स सपोज राइट स्क्यू, तो आपको जो है वो वर्स्ट केस में बिल्कुल सारे एलिमेंट्स को सर्च करके लास्ट एलिमेंट तक जाना पड़ सकता है, तब आपको पता लगेगा कि ओहो मेरा तो भैया एन टाइम ही लग गया, जितने एलिमेंट थे सबको स्कैन किया तब जाके हुआ। लेकिन अगर मैं बात करूं इसकी एवरेज केस की, तो एवरेज केस बहुत ही इंटरेस्टिंग है। एवरेज केस क्या कहता है कि अगर आप Binary Search Tree इस तरीके से बना रहे हो तो एटलीस्ट आपको ये तो पता है ना, अगर आपने सर्च करना स्टार्ट किया और लेट्स से रूट है हंड्रेड और आप फिफ्टी को सर्च कर रहे हो, तो भैया आपको सिर्फ लेफ्ट साइड में जाना है, राइट साइड में नहीं जाना, क्योंकि फिफ्टी रूट के लेफ्ट में होगा, छोटा है ना तो लेफ्ट में होगा। तो यानी कहीं ना कहीं आपकी जो, एक तरह से आप कह सकते हो कि जो सर्चिंग है वो कितनी होगी, मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपको हाइट ऑफ द या लेवल ऑफ द ट्री तक ही जाना पड़ेगा। तो उस केस में आपको लॉग एन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में काम चल जाएगा। और ये क्यों? क्योंकि आपको पता है जैसे बाइनरी सर्च में होता है, बाइनरी सर्च में आपको पता है ना कि हम एरे लेते हैं, मिड फाइंड आउट करते हैं या तो लेफ्ट में या राइट में, तो आपकी प्रॉब्लम हर बार एन बाई टू में डिवाइड हो जाती है, that's why it is log n. अगर मैं बात करूं AVL Tree की, AVL Tree जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये वर्स्ट केस में भी लॉग एन चलता है और इसका सिंपल सा रीजन है Binary Search Tree आपका स्क्यूड हो सकता है और उसकी वजह से आपको एन टाइम तक जाना पड़ सकता है। लेकिन AVL tree is always balanced. AVL tree में हाइट आपकी लॉग एन से ज्यादा हो ही नहीं सकती, आपके number of levels log n से ज्यादा हो ही नहीं सकते।
लेकिन Binary Search Tree में number of levels maximum n हो सकते हैं, तो एन टाइम लग गया। लेकिन जब यहाँ पे हाइट ही लॉग एन से ज्यादा नहीं हो सकती तो ऑब्वियसली आपको फिर वही है, ये Binary Search Tree तो है ही, मतलब लेफ्ट में छोटा राइट में बड़ा वो तो है ही, प्लस हाइट भी लॉग एन से ज्यादा नहीं हो सकती। तो आपको पता भैया या तो इधर जाना है या इधर जाना है और मैक्सिमम लॉग एन तक जाना है, तो वर्स्ट केस में भी लॉग एन और एवरेज केस में भी आपकी log n. So that's why AVL tree is very important, क्योंकि ये वर्स्ट केस में भी आपका लॉग एन टाइम लेते हैं। अगर हम बात करें हीप की, तो हीप में आप चाहे मिन हीप ले लो मैक्स हीप ले लो, तो उस केस में आपको पता है कि भैया अगर आपने किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को सर्च करना, मैक्स और मिन की बात नहीं कर रहा कि मिनिमम को सर्च करो एलिमेंट को या मैक्स को सर्च करो, किसी भी एक रैंडम एलिमेंट को सर्च करना है और मिन हीप ले लो या मैक्स हीप, तो बेस्ट केस में तो ठीक है पहला एलिमेंट आपको मिल गया, लेकिन वर्स्ट केस में आपको सभी को स्कैन करना पड़ सकता है। तो इसीलिए order of n, order of n, क्योंकि एक स्कैन पूरा लग सकता है आपको। और ये चीज दिमाग में रखना, मैं यहाँ पे मिनिमम एलिमेंट मैक्सिमम एलिमेंट की बात नहीं कर रहा, कोई भी एलिमेंट एक रैंडमली आपने चूज कर लिया तो इतना टाइम लगेगा। हाँ, अगर मैं आपको ये बोल दूं स्पेसिफिकली कि भैया आपको मिनिमम एलिमेंट को फाइंड आउट करना है, तब थोड़ा सा चेंज हो जाएगा कि आपके पूरे ट्री में से जो मिनिमम एलिमेंट है उसको फाइंड आउट करो। अब देखो जी, Binary Tree के केस में, Binary Tree में ये तो पता ही है कि भैया नॉर्मल एलिमेंट को सर्च करने में ही एन टाइम लग रहा है, लेकिन बेस्ट केस देखो चेंज हो गया। बेस्ट केस कैसे चेंज हो गया, बेस्ट केस क्यों चेंज हुआ बताओ। आपका पहले क्या था कि पहला एलिमेंट आपने ढूंढा और वही आपका जो है वो सर्च कर रहे थे, तो आपका ऑर्डर ऑफ वन में टाइम में काम खत्म हो गया। लेकिन अभी हम सर्च कर रहे हैं मिनिमम एलिमेंट, तो आपको क्या पता कि पहला ही एलिमेंट मिनिमम है, तो कहीं ना कहीं आपको ये थोड़ी ना बताया क्वेश्चन में कि this is the minimum element और इसको सर्च करो, नहीं, आपको पूरे ट्री में से मिनिमम फाइंड आउट करना है, तो आपको कंपैरिजन तो करने पड़ेंगे ना, तब जाके तो आपको मिलेगा। ये थोड़ी ना बताया कि ये मिनिमम है और ये आपको, तो हो सकता है उस केस में तो आप कह दो कि भैया आपको बोल दिया कि हंड्रेड मिनिमम है पूरे में से, तो आपको हंड्रेड बाई चांस पहली बार में मिल गया, लेकिन मिनिमम एलिमेंट कोई भी हो सकता है वो, तो कोई भी हो सकता है, तो यानी आपको पूरा स्कैन करना पड़ सकता है, ऑर्डर ऑफ एन टाइम लग सकता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन Binary Search Tree में अभी भी ऑर्डर ऑफ वन ही रहेगा, क्यों? क्योंकि Binary Search Tree में हमें पता है कि लेफ्ट साइड में मिनिमम होते हैं, राइट साइड में एलिमेंट आपके बड़े होते हैं। तो बेस्ट केस में क्या हो सकता है कि अगर लेट से आपका स्क्यूड है तो उसमें ऑब्वियसली आपको लेफ्ट साइड में जाने की जरूरत ही नहीं, सबसे मिनिमम एलिमेंट आपको रूट पे ही मिल गया। क्योंकि let's suppose कि आपका राइट स्क्यूड है तो लेफ्ट में तो कोई एलिमेंट ही नहीं है, there is no element at the left, तो आपको पहला एलिमेंट जो था रूट वही आपको मिल गया और वही आपका ऑब्वियसली मिनिमम होगा। That's why it is the best case. ये हमने जानबूझ के बनाया ऐसा कि, कि भैया अगर ऐसा हो तो ऐसा हो सकता है, लेकिन Binary Tree में तो ऐसी कोई कंडीशन ही नहीं है कि छोटा एलिमेंट इधर इधर, तो आपको पूरा स्कैन करना पड़ सकता है। That's why order of n. और बाकी के तो सेम जैसे हमने पहले लिए थे लॉग एन और एन।
AVL tree की बात करें तो भैया AVL Tree में आपको पता है कि it is always balanced, always balanced. तो आपका जो मिनिमम एलिमेंट होगा वो हमेशा लेफ्ट की तरफ जाते रहो आपको मिल जाएगा। तो लेफ्ट की तरफ बिल्कुल लास्ट तक जाते रहो मिल जाएगा। तो यानी लॉग एन हाइट तक ही तो जाना पड़ेगा। तो बेस्ट ले लो, चाहे एवरेज ले लो, चाहे वर्स्ट, इससे ज्यादा आपको जाना ही नहीं है, आपको सारे एलिमेंट को सर्च ही नहीं करना। तो लॉग एन में आपको अपना मिनिमम एलिमेंट मिल जाएगा। अगर हम बात करें मिन हीप की, मिन हीप में मिनिमम एलिमेंट कहां पे पड़ा होगा, सबसे छोटा एलिमेंट मिन हीप में कहां पड़ा होगा, root itself is the minimum, order of one में आपको मिल गया। कुछ नहीं करना, बेस्ट भी वर्स्ट भी, क्योंकि भैया मिन हीप में मिनिमम एलिमेंट हमेशा रूट पे होता है, बाकियों का मुझे नहीं पता। लेकिन अगर हम बात करें मिनिमम एलिमेंट फाइंड आउट करना है मैक्स हीप में, तब गड़बड़ है भैया। मैक्स हीप में लेट्स सपोज ये मेरा मैक्स हीप है हंड्रेड, लेट से ये मेरे पास यहाँ पे फिफ्टी है, ये मेरे पास लेट से सिक्सटी है, ये मेरे पास लेट से थर्टी है, ये एलिमेंट मेरे पास इस तरीके से अगर आपके कोई एलिमेंट्स है तो हमेशा आपको पता है, मैं ऑलरेडी करवा भी चुका हूं कि मैक्स हीप की अगर हम बात करें, मैक्स हीप में मैक्सिमम एलिमेंट रूट पे होगा और जो मिनिमम एलिमेंट होगा सबसे छोटा, ये वाले इससे छोटे होंगे, ये वाले ऊपर वाले से छोटे होंगे। तो यानी आपको बिल्कुल लास्ट लेवल में, बिल्कुल लास्ट लेवल में जो लीफ लेवल है उस लेवल में आपको मिनिमम एलिमेंट जो है वो मिलेगा। और ऑब्वियसली मिन हीप में आपको पता है it is almost complete binary tree, तो आपका हमेशा जो है वो एन बाई टू एलिमेंट, तकरीबन तकरीबन एन बाई टू एलिमेंट आपके लीफ में होते हैं और एन बाई टू ही नॉन लीफ में होते हैं। तो भैया जब आपको ये पता है आप जिसको सर्च कर रहे हो वो एन बाई टू में से कोई भी हो सकता है, तो कितना टाइम लगेगा, चाहे बेस्ट ले लो चाहे वर्स्ट ले लो, आपको सर्च तो एन बाई टू करने ही पड़ रहे हैं ना, तो order of N by two कह लो, या उसको ऑब्वियसली अगर एन मेरा बहुत बड़ा है तो ऑर्डर ऑफ की टर्म में हम उसको ऑर्डर ऑफ एन ही बोलते हैं। तो इसीलिए इनका कोई आपस में लिंक ही नहीं है। अगर आप मिन में मैक्सिमम फाइंड आउट कर रहे हो या मैक्सिमम में मिन फाइंड आउट कर रहे हो, देयर इज नो चांस, आपको उतना ही मैक्सिमम टाइम लगेगा। हाँ, मिन में मिन को कर रहे हो तब ऑर्डर ऑफ वन में काम खत्म है, क्योंकि पहला एलिमेंट है। मैक्स में मैक्स को सर्च कर रहे हो, ऑर्डर ऑफ वन में आपका काम खत्म हो जाएगा। लेकिन मैक्स में मिन को सर्च कर रहे हो, सेम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपकी लगेगी। तो ये सारे पॉइंट्स नोट कर लो, एक बार गो थ्रू जरूर कर लेना, क्योंकि अगर ये कॉन्सेप्ट आपने अच्छे से कर रखे हैं फिर तो आपको ये कुछ भी नहीं लगेगा, फिर तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपको बहुत ईजी लगेंगे। सो ये टाइम को, ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज का जो फंड है ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है इंटरव्यूज वगैरह में, तो इसीलिए इसको नोट कर लो। Thank you.